The exam wire में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड स्पेशल टेस्ट सीरीज़ भाग तीन। यदि आपने भाग एक और दो नहीं देखा है तो उन्हें भी आप अवश्य देख लें। मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट एक्सपेक्टेड प्रश्नों को शामिल किया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं Uttarakhand special 50 questions test series. Question number one है, दिल्ली के शासक बहलोल लोदी ने पंवार वंश के किस शासक को शाह की उपाधि दी? मान शाह, श्याम शाह, महिपति शाह या बलभद्र शाह? उत्तर आप अपना नोट करते चलें ताकि आप मिला सकें पचास में से कितने प्रश्न आप सही कर पा रहे हैं। बयालीस से पैंतालीस आपके सही हों तो बहुत अच्छा प्रयास है आपका, आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। करेक्ट आंसर यहाँ हो जाएगा बलभद्र शाह। ठीक है, बलभद्र शाह पंवार वंश का तिरालीसवां शासक था। ठीक है, और सहजपाल के बाद ये गढ़वाल का शासक बनता है। दिल्ली के लोदी वंश के शासक बहलोल लोदी ने इन्हें शाह की उपाधि दी थी और यह शाह की उपाधि धारण करने वाला गढ़वाल का पहला शासक था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बनारस अधिवेशन 1905 में कुमाऊं से भाग लेने वाले नेता निम्नलिखित में से कौन थे? बद्रीदत्त पांडे, श्रीदेव सुमन, शांतिलाल द्विवेदी या कालू मेहरा? करेक्ट आंसर हो जाएगा बद्रीदत्त पांडे। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बनारस अधिवेशन 1905 की अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। मॉडर्न इंडिया या मॉडर्न हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा। क्रम में यह इक्कीसवां अधिवेशन था। ठीक है, अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। उत्तराखंड से इस अधिवेशन में भाग लेने के लिए गोविंद वल्लभ पंत, हरगोविंद पंत, मुकुंदी लाल एवं बद्रीदत्त पांडे शामिल हुए थे। ठीक है, विकल्प में बद्रीदत्त पांडे है तो ये आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, कालू मेहरा की बात करें तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में उत्तराखंड से कालू मेहरा ने भाग लिया था, इसलिए इन्हें उत्तराखंड का पहला स्वतंत्रता सेनानी कहा जाता है। कालू मेहरा ने अठारह सौ सत्तावन में क्रांतिवीर नामक संगठन का निर्माण किया था। ठीक है, इस संगठन को याद रखिएगा, पूछा गया है। ठीक है, और आगे भी पूछा जा सकता है, क्रांतिवीर नामक संगठन। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन में। श्रीदेव सुमन की बात करें तो याद रखिएगा इनकी मृत्यु भूख हड़ताल के कारण जेल में हुई थी। तिथि याद रखिएगा 25 जुलाई 25 जुलाई 1944। ठीक है, इनका एक सुप्रसिद्ध नारा है, तुम मुझे तोड़ सकते हो, मोड़ नहीं सकते। इसको भी याद रखिएगा, ये भी पूछा गया है। ठीक है, बद्रीदत्त पांडे को कुमाऊं केसरी या कूर्मांचल केसरी के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं।
निम्न में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? दांडी मार्च, भैरव दत्त जोशी, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, कालू मेहरा, हैप्पी क्लब, पंडित गोविंद वल्लभ पंत, तिलाड़ी आंदोलन, ज्वालादत्त जोशी। तो इसमें ज्वालादत्त जोशी जी का तिलाड़ी आंदोलन से संबंध नहीं है, तो ये सुमेलित नहीं है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। दांडी मार्च की बात करें तो भैरवदत्त जोशी बिल्कुल सही है। भैरवदत्त जोशी के अलावा याद रखिएगा ज्योतिराम कांडपाल और खड़क बहादुर सिंह, ये तीन नाम हैं, तीन महान विभूतियां हैं जिन्होंने उत्तराखंड से दांडी मार्च में हिस्सा लिया था, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कालू मेहरा, हैप्पी क्लब की स्थापना पंडित गोविंद वल्लभ पंत ने 1903 में की थी, ठीक है, राजनीतिक चेतना के लिए। और इसके अलावा इन्होंने काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना की थी, ठीक है, प्रेम सभा की, इसे भी याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना की थी, ठीक है। और बात करें ज्वालादत्त जोशी की, तो ज्वालादत्त जोशी जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में हिस्सा लिया था उत्तराखंड से, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो कलकत्ता अधिवेशन था वो हुआ था अठारह सौ छियासी में, उत्तराखंड से ज्वालादत्त जोशी जी हिस्सा लेने के लिए गए थे, ठीक है। ये स्टेटमेंट भी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। वर्ष 1917 में अल्मोड़ा में आयोजित कुमाऊं परिषद के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? वेरी इंपॉर्टेंट है। मोहन जोशी, इंद्रलाल शाह, जयदत्त जोशी या बद्रीदत्त पांडे। 1917 में कुमाऊं परिषद के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता की थी जयदत्त जोशी जी ने, ठीक है। 1917 में कुमाऊं परिषद की बात करें तो कुमाऊं परिषद की स्थापना 1916 में हुई, ठीक है, और 1926 में इसका कांग्रेस में विलय हो गया, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। बद्रीदत्त पांडे जी की बात करें तो देहरादून से इन्होंने लीडर नामक अखबार निकाला था, ठीक है, देहरादून से। और अल्मोड़ा से इन्होंने अल्मोड़ा अखबार भी, अल्मोड़ा अखबार का संपादन किया था, ठीक है। और बद्रीदत्त पांडे ने 1946 में पर्वतीय क्षेत्र के लिए अलग प्रशासनिक भाग बनाने की मांग की थी। ये स्टेटमेंट वेरी इंपॉर्टेंट है, इस पर एक बार प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। चंद शासकों द्वारा आरोपित सयानों एवं थोकदारों को अनाज के रूप में दिया जाने वाला कर कहलाता था। पुंगाड़ी, सलामी, दस्तूर या पौन टूटी। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा दस्तूर, ठीक है। पुंगाड़ी की बात करें तो ये कर लगाया था गोरखा शासकों ने, ठीक है। और पौन टूटी की बात करें तो ये आयात निर्यात पर ये कर लगाया जाता था, ठीक है, पौन टूटी। इसके अलावा सिरतान कर भी एक होता था जो नगद रूप में वसूला जाता था, खासकर भोटिया व्यापारियों से, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
निम्न में से कौन सा एक सही सुमेलित है? हाट गांव ताम्रपत्र चंदवंश, सोमेश्वर मंदिर ताम्रपत्र पंवार वंश, पांडुकेश्वर ताम्रपत्र गोरखा वंश या तालेश्वर ताम्रपत्र पौरव वंश। तो इसमें एक सही सुमेलित है, वो है डी, तालेश्वर ताम्रपत्र का संबंध पौरव वंश से है, ठीक है। शेष सभी सुमेलित नहीं हैं, ठीक है। तालेश्वर वर्तमान में पिथौरागढ़ में है, ठीक है। जब पिथौरागढ़ जिला नहीं बना था तो ये अल्मोड़ा के अंतर्गत आता था। और याद रखिएगा, पौरव वंश का उल्लेख मार्कंडेय पुराण में है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, सुमेलित करना है यहाँ पर। काली कुमाऊं का शेर हर्षदेव औली, उत्तराखंड का गांधी अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, अल्मोड़ा की बेटी इंद्रमणि बडोनी, गढ़ केसरी आयरीन पंत। तो यहाँ आप देखेंगे काली कुमाऊं का शेर हर्षदेव औली, तो ये तो सही सुमेलित है, हर्षदेव औली को काली कुमाऊं का शेर कहा जाता है, ठीक है। उत्तराखंड का गांधी ये कहा जाता है इंद्रमणि बडोनी को। अल्मोड़ा की बेटी की बात करें तो ये हैं आयरीन पंत, और गढ़ केसरी की बात करें तो अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, ठीक है। इंद्रमणि बडोनी ने उत्तराखंड राज्य आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इन्हें उत्तराखंड राज्य आंदोलन का पुरोधा भी कहा जाता है, ठीक है। बात करें अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा की तो 1919 का जो अमृतसर का अधिवेशन हुआ था उसमें बैरिस्टर मुकुंदी लाल की जगह पर इन्होंने हिस्सा लिया था, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, कुमाऊं के ब्रिटिश कमिश्नरों का सही कालक्रम क्या है? इस तरह से प्रश्न पूछा जा सकता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। E Gardiner, colonel George Goban, Thomas Lushington, George William Traill, George William Traill, E Gardiner, colonel George Goban, Thomas Lushington. तो इसमें जो आपका करेक्ट क्रम होगा वो है सबसे पहले ई गार्डनर आएगा, ठीक है। ई गार्डनर के ई गार्डनर यहाँ आप देखेंगे तीन में है, ठीक है, तो एक तो कट हो जाएगा बी।
बाद आप देखेंगे दूसरा भी आपको देखना पड़ेगा। तो दूसरे जो कमिश्नर थे वो थे जॉर्ज गोबान, तो जॉर्ज गोबान यहाँ है, ठीक है, इसमें भी है, तो ऐसे में डी भी कट हो गया, ठीक है। इस तरह से एलिमिनेट कर के आप यदि हल करेंगे तो उसके सही होने की संभावना अधिक होगी, ठीक है। तीसरे जो कमिश्नर थे वो थे George William Traill, George William Traill C में है, तो ये आपका आंसर हो जाता है, ठीक है। चौथे हैं थॉमस लुशिंगटन, ठीक है। ई गार्डनर पहले कमिश्नर हैं, टॉमस लुशिंगटन की बात करें, टॉमस लुशिंगटन की, तो इनके कार्य कार्यकाल में अल्मोड़ा एवं ब्रिटिश गढ़वाल जनपदों की स्थापना हुई थी, ठीक है। बीस साला बंदोबस्त, ठीक है, जो बीस साला बंदोबस्त है, है वो भी इन्होंने लागू किया था। बात करें जॉर्ज विलियम ट्रेल की, तो 1816 में कुमाऊं के ये कमिश्नर बने। संपूर्ण उत्तराखंड में डाक सेवा शुरू करने का श्रेय विलियम ट्रेल को ही जाता है। इसके अलावा पटवारी पद का सृजन भी इन्होंने ही किया था, ठीक है। एक बार प्रश्न पूछा गया है पटवारी पद का सृजन किन्होंने किया, ठीक है, तो जॉर्ज विलियम ट्रेल याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? ठेकेदारी प्रथा का अंत sir Henry Ramsay, Garhwal rifles की स्थापना जे आर ग्रिग, संपूर्ण उत्तराखंड में डाक सेवा जॉर्ज विलियम ट्रेल, एक साला बंदोबस्त ई गार्डनर। ठेकेदारी प्रथा का अंत सर हेनरी रैमजे सही है। गढ़वाल राइफल्स की स्थापना जे आर ग्रिग के समय में नहीं हुई, बल्कि एच जी रॉस के समय में हुई, ठीक है। इस नाम को याद रखिएगा, ठीक है, एच जी रॉस, ठीक है। संपूर्ण उत्तराखंड में डाक सेवा जॉर्ज विलियम ट्रेल सही है। एक साला बंदोबस्त ई गार्डनर ये भी सही है, ठीक है। एक साला के अलावा जो बीस साला बंदोबस्त था इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। बीस साला बंदोबस्त ये हुआ था लुशिंगटन के टाइम में, ठीक है। बात करें जे आर ग्रिग की, तो जे आर ग्रिग ने लाइसेंस नीति लागू की थी, ठीक है। गढ़वाल राइफल्स की स्थापना हुई थी एच जी रॉस के समय में, लैंसडाउन पौड़ी गढ़वाल में, वर्ष याद रखिएगा अठारह सौ सत्तासी, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, सुमेलित करना है यहाँ पर। एक तरफ उत्सव है, दूसरी तरफ उनका स्थान है। बग्वाल उत्सव देवीधुरा, सुरखंडा उत्सव चंबा, जौलजीवी रुद्रप्रयाग, कालिदास महोत्सव देहरादून। बग्वाल उत्सव देवीधुरा चंपावत बिल्कुल सही है। सुरखंडा उत्सव चंबा टिहरी गढ़वाल ये भी सुमेलित है। जौलजीवी की बात करें तो ये उत्सव मनाया जाता है देहरादून में और कालिदास महोत्सव रुद्रप्रयाग में। तो इस तरह से one two four three B answer हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा एक सुमेलित है? गणनाथ गुफा मंदिर अल्मोड़ा, भारत माता मंदिर देहरादून, टपकेश्वर मंदिर हरिद्वार, नंदा देवी मंदिर चमोली। उत्तर आप अपना नोट करते चलें। यहाँ पर आप देखेंगे कौन सा एक सुमेलित है, ये आपको बताना है। गणनाथ गुफा मंदिर ये अल्मोड़ा में है, यही सही सुमेलित है, ठीक है। भारत माता मंदिर ये देहरादून में नहीं है बल्कि हरिद्वार में है, ठीक है।
टपकेश्वर मंदिर की बात करें तो ये हरिद्वार में नहीं है, ये देहरादून में है, ठीक है। नंदा देवी मंदिर की बात करें तो ये चमोली में नहीं है, ये है अल्मोड़ा में, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। पांडवों के जीवन पर आधारित उस नृत्य की पहचान कीजिए जिसमें रमतुला वाद्य यंत्र अनिवार्य रूप से बजाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सरो नृत्य, हारुल नृत्य, छोलिया नृत्य या छोपति नृत्य? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हारुल नृत्य, ठीक है। ये पांडवों के जीवन पर आधारित है, इसमें रमतुला वाद्य यंत्र अनिवार्य रूप से बजाया जाता है, ठीक है। असत्य कथन का चयन करना है। उत्तराखंड में नौ नगर निगम हैं। श्रीनगर नगर निगम की स्थापना 2021 में हुई। देहरादून सबसे बड़ा और प्रथम नगर निगम है। नगर निगम का प्रमुख सभासदों द्वारा निर्वाचित होता है। उत्तराखंड में नौ नगर निगम हैं, ये कथन सही है। श्रीनगर नगर निगम की स्थापना 2021 में हुई थी, ये सही नहीं है, ठीक है। देहरादून सबसे बड़ा नगर निगम है और प्रथम नगर निगम है, ठीक है, बिल्कुल सही है। देहरादून नगर निगम की स्थापना 2003 में हुई थी, ये उत्तराखंड का पहला नगर निगम है, जबकि जो नौवां नगर निगम है, लेटेस्ट नगर निगम है, वो है श्रीनगर। इसकी स्थापना 2021 में नहीं हुई बल्कि 2022 में हुई थी, ठीक है। नगर निगम का जो प्रमुख है उसे मेयर कहा जाता है और इसका निर्वाचन सभासदों द्वारा होता है, तो ये कथन सही है, ठीक है। बी आंसर हो जाएगा। असत्य कथन का आपको चयन करना था। अगला प्रश्न देखते हैं। उत्तराखंड के निम्नलिखित में से किस किसान को धनिये की नई किस्म विकसित करने के लिए पादप जीनोम संरक्षक पुरस्कार 2023 से नवाजा गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गोपाल उत्प्रेती, सत्यदेव सिंह, लहरी बाई या अर्जुन मंडल? करेक्ट आंसर हो जाएगा गोपाल उत्प्रेती, ठीक है। ये अल्मोड़ा के किसान हैं और बागवान भी हैं, बागवानी भी करते हैं। इन्होंने धनिये की सबसे लंबी ऊंचाई में किस्म विकसित की थी, जिससे इनका नाम जो है Guinness book of world record में दर्ज हो गया, ठीक है। इससे पहले भी इन्होंने कई रिकॉर्ड बनाए हैं और बहुत सारे पुरस्कार इन्होंने जीते हैं। बंजर भूमि पर इन्होंने ब्रोकली की खेती भी की है, ठीक है, और एक पौधे से एक एक किलो की ब्रोकली भी पैदा की है। किसानों के लिए ये प्रेरणा का स्रोत हैं। ये अल्मोड़ा के रहने वाले हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? लासपा दर्रा उत्तरकाशी एवं तिब्बत, मुलिंगला दर्रा उत्तरकाशी एवं तिब्बत, जयंती दर्रा पिथौरागढ़ एवं तिब्बत, किंगरी बिंगरी दर्रा चमोली एवं तिब्बत।
तो इसमें मुलिंगला दर्रा ये उत्तरकाशी एवं तिब्बत के मध्य है। जयंती दर्रा की बात करें तो पिथौरागढ़ और तिब्बत, किंगरी बिंगरी दर्रा चमोली एवं तिब्बत, ठीक है। किंगरी बिंगरी दर्रा, माणा दर्रा, नीति दर्रा, बालचा, ठीक है, ये सभी दर्रे चमोली एवं तिब्बत के मध्य हैं, ठीक है। इसमें जो लासपा दर्रा है ये सुमेलित नहीं है, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। लासपा दर्रा पिथौरागढ़ और चंपावत के मध्य स्थित है, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा एक सुमेलित नहीं है? न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला <clears throat> उत्तरकाशी, न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जिला चंपावत, सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला जिला बागेश्वर, न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला हरिद्वार। इसमें आप देखेंगे न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला उत्तरकाशी ये सुमेलित है, न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जिला चंपावत ये भी सही है, सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला जिला बागेश्वर नहीं है बल्कि हरिद्वार है, ठीक है, हरिद्वार में सर्वाधिक अनुसूचित जातियां हैं। न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला हरिद्वार ये सही है, और लिंगानुपात कितना है 880, इसे भी याद रखिएगा। साक्षरता की बात करें तो उत्तराखंड का भारत में स्थान है सत्रहवां, ठीक है, ओवरऑल, ठीक है। और महिला साक्षरता की बात करें तो उत्तराखंड का स्थान है बीसवां, ठीक है। जनसंख्या की बात करें तो उत्तराखंड का भारत में स्थान है बीसवां और महिला साक्षरता में भी बीसवां है। ओवरऑल साक्षरता की बात करें तो उत्तराखंड का स्थान सत्रहवां है, ठीक है। जनघनत्व की बात करें तो पच्चीसवां स्थान है, ठीक है। दशकीय वृद्धि दर की बात करें तो अट्ठारहवां स्थान है। इन सभी को याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रगीत वंदे मातरम का कुमाऊनी भाषा में अनुवाद निम्नलिखित में से किसने किया? बंकिम चंद्र चटर्जी, बद्रीदत्त पांडेय, हरिराम त्रिपाठी, गौरादत्त जोशी। करेक्ट आंसर हो जाएगा हरिराम त्रिपाठी, ठीक है। वर्ष याद रखिएगा 1906, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में महिलाओं के लिए पंचायतों में 50% आरक्षण संबंधित विधेयक कब पारित हुआ? मार्च 2005, मार्च 2008, फरवरी 2008 या फरवरी 2009? करेक्ट आंसर हो जाएगा मार्च 2008, ठीक है। मुख्यमंत्री थे बीसी खंडूरी, तीसरी विधानसभा, ठीक है। इसके अलावा याद रखिएगा उत्तराखंड पंचायती राज अधिनियम ये 4 अप्रैल 2016 से लागू है, ठीक है, उत्तराखंड पंचायती राज अधिनियम। इसके अलावा ये भी याद रखिएगा 2009 में 110वां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल लोकसभा में पेश किया गया था। पंचायतों में महिलाओं को 50 प्रतिशत आरक्षण देने से संबंधित, परंतु पास नहीं हो सका, ठीक है। ये भी याद रखिएगा, बिहार पहला राज्य है जिसने पंचायतों में महिलाओं को 50 प्रतिशत आरक्षण दिया है, ठीक है, इससे संबंधित विधेयक पास किया, बिहार पहला राज्य है। कुल 20 राज्य हैं वर्तमान में जो महिलाओं को पंचायतों में 50 प्रतिशत आरक्षण दे रहे हैं, ठीक है, उन्होंने विधेयक पास किया है। इसमें हरियाणा उत्तर भारत में नहीं है, यूपी भी नहीं है, इसे याद रखिएगा, ठीक है, और एनसीटी दिल्ली भी नहीं है। शेष पंजाब, राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात, दक्षिण भारत के सभी राज्य हैं। बिहार, बिहार से अलग हुआ झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट की बात करें तो सिक्किम, त्रिपुरा और आसाम, इतने राज्य हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित जिलों का उसकी स्थापना वर्ष के साथ सुमेलित करना है, इस तरह से प्रश्न पूछा जाता है। टिहरी 1960, चंपावत उन्नीस सौ पंचानवे, उत्तरकाशी उन्नीस सौ संतानवे, ऊधम सिंह नगर उन्नीस सौ उनचास। तो यहाँ आप देखेंगे टिहरी की स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुई थी, ठीक है, ए का फोर हो जाएगा, ठीक है, ए का फोर दो में है तो यहाँ पे एलिमिनेट कर लेंगे, ए और बी कट हो जाता है। चंपावत की बात करें उन्नीस सौ संतानवे, ठीक है, तो बी का तीन हो जाएगा। यहाँ आप देखेंगे बी दो में है, ठीक है, तीन तीन, तो इस तरह से आपको एक और देखना होगा। उत्तरकाशी की बात करें तो इसकी स्थापना 1960 में हुई थी, ठीक है, और ऊधम सिंह नगर की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई। तो इस तरह से आप सुमेलित कर लेंगे। 1960 की बात करें तो 1960 में उत्तरकाशी की स्थापना हुई, साथ ही साथ चमोली और पिथौरागढ़, इसे भी याद रखिएगा, इनकी स्थापना भी 1960 में हुई थी, ठीक है। चंपावत की स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में हुई, उन्नीस सौ संतानवे में चंपावत के साथ साथ रुद्रप्रयाग और बागेश्वर, इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। पर्वतीय शिखर सम्मेलन 2023 में उत्तराखंड के किस पर्यटक स्थल को सर्वश्रेष्ठ पर्यटक स्थल बेस्ट टूरिस्ट डेस्टिनेशन का अवार्ड दिया गया? देवीधुरा, रानीखेत, मुनस्यारी या औली? करेक्ट आंसर हो जाएगा मुनस्यारी, ठीक है, मुनस्यारी पिथौरागढ़। और मुनस्यारी का सफ़ेद राजमा भी प्रसिद्ध है जिसे जीआई टैग दिया गया था, इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तराखंड का पहला पर्वतीय जिला है जिसके सभी राजस्व गांवों को नागरिक पुलिस क्षेत्र में शामिल कर लिया गया है? पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग, बागेश्वर, चंपावत। करेक्ट आंसर हो जाएगा चंपावत, ठीक है।
अगला प्रश्न देखते हैं। उत्तराखंड का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस जिले में बनाया जाएगा? इंटरनेशनल एयरपोर्ट दे देहरादून, पिथौरागढ़, ऊधम सिंह नगर या नैनीताल? तो जिला पूछा है तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऊधम सिंह नगर, ठीक है, पंतनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ठीक है। और इसका जो रनवे है वो उत्तराखंड में सबसे बड़ा होगा, ठीक है, तीन किलोमीटर, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित चोटियों का उनकी ऊंचाई के अनुसार सही क्रम क्या है? माउंट त्रिशूल, माउंट तुलियान, पंचाचूली, स्वर्गारोहिणी। कोड से आंसर बताना है। माउंट त्रिशूल, ठीक है, नंबर वन पर आ जाएगा, ठीक है। दिए गए चोटियों में सर्वोच्च चोटी है माउंट त्रिशूल की, ठीक है। इसके बाद दूसरे नंबर पर पंचाचूली, ठीक है। फिर इसके बाद स्वर्गारोहिणी और चौथे नंबर पर माउंट तुलियान, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। वनाग्नि पर नियंत्रण पाने हेतु शुरू किए गए अभियान पिरुल लाओ पैसे पाओ की शुरुआत किस जिले से की गई? मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने वनाग्नि पर नियंत्रण पाने हेतु इस अभियान की शुरुआत की थी। करंट अफेयर का क्वेश्चन है ये। तो किस जिले से शुरुआत हुई इसकी? करेक्ट आंसर हो जाएगा रुद्रप्रयाग, ठीक है। जो चीड़ के पेड़ हैं उनकी सूखी पत्तियों को पिरुल कहा जाता है, ठीक है। और इससे जो है आग लगने में काफ़ी सहायता मिलती है, ठीक है। तो यदि इसे इकट्ठा करके सरकार को दिया जाएगा और इसके बदले में पैसे मिलेंगे तो वनाग्नि पर नियंत्रण काफ़ी हद तक पाया जा सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। हिमालय के लिए उत्तराखंड आजीविका सुधार प्रोजेक्ट निम्न में से किसके द्वारा प्रबंधित किया जाता है? उत्तराखंड ग्राम्य विकास समिति, पर्वतीय विकास जन समिति, जिला ग्रामीण विकास अधिकरण या पर्वतीय जिला क्षेत्र विकास समिति। तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा उत्तराखंड ग्राम्य विकास समिति, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। उत्तराखंड राज्य का प्रति व्यक्ति आय में देश में कौन सा स्थान है? पांचवां, छठवां, सातवां या नौवां? प्रति व्यक्ति आय में उत्तराखंड का स्थान है छठवां, ठीक है। और सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय वाला जिला है हरिद्वार, ठीक है, हरिद्वार। हरिद्वार के बाद देहरादून है। वहीं जीडीपी की बात करें तो जीडीपी में उत्तराखंड का स्थान देश में बीसवां है, ठीक है, दोनों को याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित हिमनदों में से अलकनंदा नदी का उद्गम स्रोत है रालम हिमनद, मिलाम हिमनद, सतोपंथ या दूनागिरी। तो अलकनंदा नदी का जो उद्गम है वो सतोपंथ हिमनद से है, ठीक है, चमोली डिस्ट्रिक्ट। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? चीला परियोजना पौड़ी गढ़वाल, मनेरी भाली उत्तरकाशी, किशाऊ बांध देहरादून, उतियासु बांध टिहरी गढ़वाल। <clears throat> तो यहाँ आप देखेंगे चीला परियोजना ये पौड़ी गढ़वाल सही सुमेलित है, ठीक है। मनेरी भाली की बात करें तो ये भागीरथी नदी पर है, जिला उत्तरकाशी सही है। किशाऊ बांध की बात करें तो टोंस नदी, जिला देहरादून। उतियासु बांध की बात करें तो ये अलकनंदा नदी पर है, जिला टिहरी गढ़वाल नहीं बल्कि पौड़ी गढ़वाल, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। महान हिमालय की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है। इस तरह से भी प्रश्न पूछा जाता है। यहाँ पर उत्तराखंड की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति नहीं पूछा है, ठीक है। यदि उत्तराखंड की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति पूछे तो आपका उत्तर थारू हो जाएगा, ठीक है। महान हिमालय की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति पूछा है तो आपका आंसर हो जाएगा भोटिया, ठीक है। और न्यूनतम जनसंख्या वाली, ठीक है, उत्तराखंड की जो न्यूनतम जनसंख्या वाली जनजाति है वो है राजी, ठीक है। और सर्वाधिक जनजाति जनसंख्या कहाँ है तो ऊधम सिंह नगर, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रयाग पोर्टल का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? सूचना के अधिकार से, निःशुल्क शिक्षा से, चारधाम यात्रा रजिस्ट्रेशन से या रोजगार से? तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा प्रयाग पोर्टल का संबंध रोजगार से है, ठीक है। <clears throat> अगला प्रश्न देखते हैं। <clears throat> राज्य में लागू नागरिक समान नागरिक संहिता हेतु गठित समिति की अध्यक्षता किसने की? समान नागरिक संहिता से संबंधित एक प्रश्न पूछे जाने की संभावना है, तो इस पर जो भी बिंदु हैं उन सभी को ध्यान दीजिएगा। करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा रंजना देसाई, सुप्रीम कोर्ट की भूतपूर्व न्यायाधीश हैं। यूसीसी का जो उल्लेख है वो संविधान में आप जानते हैं नीति निदेशक तत्वों के अनुच्छेद 44 में है, ठीक है। और 27 मई 2022 को उत्तराखंड ने यूसीसी पर एक कमेटी का गठन किया था, तो ये तिथि याद रखिएगा। 7 फरवरी 2024 को उत्तराखंड ने विधानसभा में ये बिल पास कर दिया, ठीक है। और राष्ट्रपति के पास मंजूरी के लिए भेजा गया तो राष्ट्रपति ने 12 मार्च 2024 को मंजूरी दे दी, ठीक है। और यूसीसी वाला उत्तराखंड पहला राज्य बन गया स्वतंत्रता के पश्चात, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। उत्तराखंड के चारों धामों का समुद्र तल से ऊंचाई के बढ़ते क्रम में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? गंगोत्री, केदारनाथ, यमुनोत्री, बद्रीनाथ या गंगोत्री, बद्रीनाथ, केदारनाथ, यमुनोत्री? तो इसमें समुद्र तल से ऊंचाई के बढ़ते क्रम में आपको बताना है, तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा गंगोत्री, बद्रीनाथ, यमुनोत्री और केदारनाथ, ठीक है। केदारनाथ की बात करें तो ये है रुद्रप्रयाग में, ठीक है।
और बद्रीनाथ की बात करें तो यह है चमोली में, ठीक है। गंगोत्री, यमुनोत्री दोनों उत्तरकाशी में है, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं। पंचप्रयाग निम्नलिखित में से किन जिलों के समूह में स्थित है? चमोली, पौड़ी गढ़वाल, रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग टिहरी चमोली, रुद्रप्रयाग टिहरी या बागेश्वर या उत्तरकाशी चमोली एवं रुद्रप्रयाग। तो पंचप्रयाग तीन जिलों के समूह में है, रुद्रप्रयाग, टिहरी गढ़वाल और चमोली। बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। पंचप्रयाग किन नदियों के संगम पर है ये आपको पता होना चाहिए, जल्दी से देख लीजिए। धौली गंगा और अलकनंदा, विष्णु प्रयाग, ठीक है। दूसरा नंदाकिनी और अलकनंदा, नंद प्रयाग, ठीक है। तीसरा पिंडर और अलकनंदा, कर्ण प्रयाग, ठीक है। चौथा मंदाकिनी और अलकनंदा, रुद्रप्रयाग, ठीक है। भागीरथी और अलकनंदा, देवप्रयाग, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? मोलाराम आर्ट गैलरी पौड़ी गढ़वाल, कुंवर विचित्र शाह संग्रहालय टिहरी, गिरजा किशोरी जोशी संग्रहालय अल्मोड़ा, महाराजा नरेंद्र शाह संग्रहालय चमोली। तो इसमें मोलाराम आर्ट गैलरी ये पौड़ी गढ़वाल में है, ठीक है। कुंवर विचित्र शाह संग्रहालय टिहरी में है, गिरजा किशोर जोशी संग्रहालय अल्मोड़ा में है, महाराजा नरेंद्र शाह संग्रहालय चमोली में नहीं है बल्कि नरेंद्र नगर टिहरी गढ़वाल में है, ठीक है। तो डी आंसर हो जाएगा, ये सुमेलित नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे आपको सुमेलित करना है, ठीक है, खनिज और दूसरी तरफ जिले। मंदारम क्षेत्र की बात करें तो देहरादून, ठीक है, ये सही सुमेलित है, चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध है मंदारम क्षेत्र। पीपल कोठी की बात करें तो ये चमोली डोलोमाइट के लिए प्रसिद्ध है। चंडाक क्षेत्र ये पिथौरागढ़ में है, मैग्नेसाइट के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। लोहबा पट्टी पौड़ी गढ़वाल, ठीक है, पौड़ी गढ़वाल चूना पत्थर के लिए। तो इस तरह से सुमेलित कर लेंगे, ठीक है। वन फोर टू थ्री, ठीक है, डी आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। राज्य की पहली सेवा क्षेत्र नीति 2023 के अनुसार किस स्थान को विश्व स्तरीय स्कीइंग सेंटर बनाने का निर्णय लिया गया है? गोपेश्वर, औली, मुंशियारी या देवीधुरा, ठीक है। वर्ल्ड क्लास स्कीइंग सेंटर बनाने का निर्णय लिया गया है औली को, ठीक है, औली चमोली डिस्ट्रिक्ट में है। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस पर्वतारोही ने माउंट किलिमंजारो पर साइकिल से यात्रा करके विश्व रिकॉर्ड बनाया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दिव्या नेगी, प्रीति नेगी, मानसी नेगी या अंकिता ध्यानी? तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रीति नेगी, ठीक है? प्रीति नेगी ने तीन दिन के भीतर किलिमंजारो जो कि तंजानिया में है, ठीक है, अफ्रीका की सर्वोच्च चोटी, इसको फतेह करके विश्व रिकॉर्ड बनाया, ठीक है। इससे पहले प्रीति नेगी ने हरिद्वार से केदारनाथ तक की यात्रा साइकिल से चार दिन में पूरी की। ये भी अपने आप में कीर्तिमान है। दुर्गम क्षेत्रों से हो करके केदारनाथ तक पहुंचना आसान नहीं होता है। ये रिकॉर्ड भी प्रीति नेगी ने बनाया है, ठीक है। प्रीति नेगी रुद्रप्रयाग की रहने वाली हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। मानसखंड मंदिर माला मिशन के अंतर्गत शामिल मंदिरों में से कौन सा एक नहीं है? हाट कालिका मंदिर, पाताल रुद्रेश्वर मंदिर, बाराही देवी मंदिर, सप्तेश्वर मंदिर। तो इसमें मानसखंड मंदिर माला मिशन में मानसखंड के 16 पौराणिक महत्व के मंदिरों को शामिल किया गया है। फर्स्ट फेज में पूरी सूची Telegram channel the exam wire से है, मिल जाएगी। यहाँ पर आपका उत्तर सप्तेश्वर मंदिर, ठीक है, ये मानसखंड मंदिर माला मिशन में शामिल नहीं है। सप्तेश्वर सात मंदिरों का समूह है चंपावत के, ठीक है। सप्तेश्वर जो सात मंदिरों का समूह है उसमें से बालेश्वर मंदिर शामिल है, ठीक है। मानसखंड मंदिर माला मिशन में बालेश्वर मंदिर शामिल है, परंतु सप्तेश्वर मंदिर शामिल नहीं है। यानी कि सात मंदिरों का जो समूह है, सात के सात मंदिर शामिल नहीं है, बालेश्वर मंदिर शामिल है, ठीक है। बालेश्वर मंदिर का जो जिक्र है वो मानसखंड में आता है। अगला प्रश्न देखते हैं। सुमेलित करना है यहाँ पर जीआई टैग प्राप्त उत्पाद और उनका क्षेत्र। ताम्र उत्पाद की बात करें तो ताम्र उत्पाद अल्मोड़ा के प्रसिद्ध हैं, ठीक है। रंगवाली पिछोड़ा कुमाऊं क्षेत्र में ये सही सुमेलित है। बेरी नाग चाय चमोली नहीं बल्कि पिथौरागढ़ की है, ठीक है। और रमाण मास्क चमोली का है, ठीक है। तो इस तरह से सुमेलित कर लेंगे। One two four three D answer हो जाएगा। जितने भी जीआई टैग उत्पाद हैं उत्तराखंड के, ठीक है, जिनकी कुल संख्या 27 है, पूरी सूची टेलीग्राम चैनल पर है, एक बार देख लीजिएगा। इस बार पूरी पूरी संभावना है जीआई टैग से एक प्रश्न अवश्य पूछा जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस ताल में महात्मा गांधी की अस्थियों को विसर्जित किया गया? विष्णु ताल, नचकेता ताल, सिंह ताल या शरवदी ताल? <clears throat> तो करेक्ट आंसर हो जाएगा शरवदी ताल, ठीक है। इसे गांधी सरोवर भी कहा जाता है। इसका एक अन्य नाम चोराबाड़ी ताल भी है, ठीक है। इसमें गांधी जी की अस्थियों को 1948 में विसर्जित किया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। जीआई टैग प्राप्त लाल चावल उत्तराखंड के किस क्षेत्र में उगाई जाने वाली जैविक फसल है? ये प्रश्न भी वेरी इंपॉर्टेंट है। कोटद्वार, हल्द्वानी, पुरोला क्षेत्र या बनकोट क्षेत्र। तो लाल चावल जिसे जीआई टैग दिया गया, ये पुरोला क्षेत्र में उगाई जाने वाली महत्वपूर्ण जैविक फसल है। कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे पुरोला क्षेत्र किस ज़िले में स्थित है।
अगला प्रश्न देखते हैं। बागवानी को बढ़ावा देने हेतु राज्य ने किस देश के साथ तकनीकी सहायता हेतु समझौता किया है? इजराइल, जर्मनी, फ्रांस या नीदरलैंड? तो एग्रीकल्चर में आप जानते हैं इजराइल दुनिया में अपना स्थान रखता है, तो इजराइल के साथ उत्तराखंड सरकार ने समझौता किया है बागवानी को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी लोकसभा सीट अनुसूचित जाति हेतु आरक्षित है? टिहरी गढ़वाल, पौड़ी गढ़वाल, हरिद्वार या अल्मोड़ा? तो उत्तराखंड में लोकसभा हेतु पाँच सीटें हैं, ठीक है, इनमें से अल्मोड़ा एससी के लिए रिजर्व है, ठीक है। पाँच सीटें कौन कौन सी हैं? टिहरी गढ़वाल, पौड़ी गढ़वाल, हरिद्वार, अल्मोड़ा और नैनीताल, ठीक है। इसके अलावा याद रखिएगा उत्तराखंड विधानसभा में सत्तर सीटें हैं, जिनमें से तेरह सीटें एससी हेतु रिजर्व हैं, ठीक है, और दो सीटें एसटी हेतु रिजर्व हैं, ठीक है। दो सीटें कौन कौन सी हैं? एक है चकराता, ठीक है, देहरादून, और दूसरी है नानकमता, ठीक है, ऊधम सिंह नगर। <clears throat> दोनों को याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे शिल्प रत्न पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? कांति देवी, दर्शन लाल, नर्मदा देवी, उपयुक्त सभी। तो शिल्प रत्न पुरस्कार 2024 से तीनों को सम्मानित किया गया है, तो ऐसे में आपका आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे आपको सुमेलित करना है खिलाड़ियों को उनके खेलों से। पहला है Menka Gunjal skiing, Chirag Sen badminton, Bhavesh Bhatt athlete और निकिता चंद बॉक्सिंग। तो यहाँ सबसे पहले आप देखेंगे मेनका गुंजाल, ठीक है, तो इनका संबंध सी स्कीइंग से है, बिल्कुल सही है, ठीक है। उत्तराखंड की स्नो गर्ल कहा जाता है मेनका गुंजाल को, ठीक है, पिथौरागढ़ की ये रहने वाली हैं, ठीक है। और अप्रैल 2024 में मेनका गुंजाल ने नेशनल स्कीइंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में ये प्रतियोगिता संपन्न हुई थी। इसके अलावा चौथे खेलो इंडिया गेम्स में, जिसका आयोजन कश्मीर के गुलमर्ग में हुआ था, उसमें भी इसने गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है। चिराग सेन की बात करें तो बैडमिंटन, ठीक है। भावेश भट्ट एथलीट सही है, भावेश भट्ट पिथौरागढ़ के हैं, ठीक है। और खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 में भावेश भट्ट ने 1500 और 5000 मीटर में गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है। निकिता चंद बॉक्सिंग सही सुमेलित है, ठीक है। निकिता चंद भी पिथौरागढ़ की हैं। और एशियन यूथ बॉक्सिंग जिसका आयोजन कजाकिस्तान में हुआ था, उसमें निकिता चंद ने गोल्ड मेडल जीता, ठीक है। चिराग सेन अल्मोड़ा के हैं, ठीक है। शेष तीनों खिलाड़ी पिथौरागढ़ के हैं। अगला प्रश्न देखते हैं।
भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र किस जिले में बनाया जाएगा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चमोली, रुद्रप्रयाग, पिथौरागढ़ या उत्तरकाशी। तो भारत का पहला, ठीक है, उत्तराखंड का तो पहला है, भारत का पहला ये बनाया जाएगा भैरव घाटी लंका नामक स्थान पर, उत्तरकाशी जिला, ठीक है। इसके अलावा 2009 में हिम तेंदुआ परियोजना भी केंद्र सरकार ने चलाई थी, ठीक है, इस वर्ष को भी याद रखिएगा 2009 में। और 23 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस भी मनाया जाता है। हिम तेंदुओं की संख्या भारत में कुल 718 है, ठीक है, 718 है, जिनमें से सर्वाधिक हिम तेंदुए लद्दाख में हैं, जिनकी संख्या 477 है, ठीक है। दूसरे नंबर पर स्थान आता है उत्तराखंड का, उत्तराखंड में 124 हिम तेंदुए हैं, ठीक है। तीसरे नंबर पर स्थान आता है हिमाचल प्रदेश का, संख्या है इक्यावन। चौथे नंबर पर अरुणाचल प्रदेश है, संख्या है 36, ठीक है। इसके बाद सिक्किम आता है 21 और इसके बाद यूनियन टेरिटरी जे एंड के, जिसमें 9 हिम तेंदुए पाए जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से कुल इनको जोड़ेंगे तो 718 आ जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा सुमेलित नहीं है? नंदा गौरा योजना 2018, मिलेट मिशन 2023, उत्तराखंड ईंधन सखी योजना 2023, मुख्यमंत्री सशक्त बहना योजना। इस तरह से प्रश्न पूछा जा सकता है। नंदा गौरा योजना ये शुरू हुई थी 2018 में, सही है। मिलेट मिशन 2023 में बिल्कुल सही है। उत्तराखंड ईंधन सखी योजना 2023, मुख्यमंत्री सशक्त बहना योजना ये 2022 में नहीं बल्कि 2023 में शुरू की गई थी, ठीक है। महिलाओं को उनके उत्पाद बेचने हेतु व्यापक बाजार उपलब्ध करवाने के उद्देश्य से, ठीक है। तो इसका उद्देश्य याद रखिएगा, जितनी भी परियोजनाएं हैं उनका वर्ष और उनका उद्देश्य क्या है ये आपको पता होना चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं, साहित्य का ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले उत्तराखंड के एकमात्र कवि और लेखक हैं लीलाधर जगूड़ी, वीरेंद्र डंगवाल, सुमित्रा नंदन पंत, इला चंद्र जोशी। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा सुमित्रा नंदन पंत, ठीक है। साहित्य का ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले उत्तराखंड के ये एकमात्र कवि हैं। इन्हें 1968 में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था, इनकी रचना चिदम्बरा हेतु, ठीक है। इसके अलावा ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला कौन है ये भी पता होना चाहिए, महादेवी वर्मा, ठीक है। महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था 1982 में रचना यामा के लिए, ठीक है, ठीक है। वैसे पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार जी एस कुरूप को दिया गया था 1965 में, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तराखंड राज्य में किस प्रकार के उद्योगों की संख्या सर्वाधिक है? वृहद उद्योग, मध्यम उद्योग, लघु उद्योग, सूक्ष्म उद्योग, इस तरह से प्रश्न भी पूछा जा सकता है और कॉमन सेंस से ऐसे प्रश्नों का उत्तर आप दे सकते हैं। उत्तराखंड में सर्वाधिक उद्योग हैं सूक्ष्म उद्योग, ठीक है, सूक्ष्म उद्योग। तो ये थी उत्तराखंड स्पेशल 50 प्रश्नों पर आधारित टेस्ट सीरीज भाग तीन। भाग एक और दो यदि आपने नहीं देखा है तो उसे भी अवश्य देख लीजिएगा। करंट अफेयर की वीडियो भी अवेलेबल है, उसे भी आप अवश्य देख लीजिए। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट कर सकते हैं। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।